2023 के चुनाव में कई रंग देखने को मिल रहे हैं। आज भी एक नया रंग देखने को मिला। नया रंग ये था कि आज साढ़े बारह बजे के आसपास जेवियर मेड़ा आम आदमी पार्टी के कुछ पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं की टीम के साथ कलेक्ट्रेट पहुँच गए। तस्वीरें देखिए, ये अपनी आम आदमी पार्टी के पदाधिकारियों के साथ जा रहे हैं। यहाँ पहुँच के उन्होंने दो नॉमिनेशन लिए। बाद में कहा कि एक नॉमिनेशन आम आदमी पार्टी से और एक वो अपने निर्दलीय की हैसियत से लिया है। अब कार्यकर्ता तय करेंगे कि वो किस तरफ जाएँ, आम आदमी पार्टी से लड़ें या फिर निर्दलीय लड़ें। ये घटनाक्रम आज करीब साढ़े बारह बजे के आसपास का था। अब इसमें डेवलपमेंट ये हुआ कि डेढ़ बजे के आसपास मीडिया को कॉल आई कि कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है तीन बजे के आसपास विधायक कार्यालय पर। हम भी पहुँच गए, तमाम मीडिया के लोग भी पहुँच गए और वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में नज़ारा ये दिखा कि आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष रालू सिंह अपने एक यूथ विंग के जिलाध्यक्ष और दो ब्लॉक अध्यक्षों के साथ मिलकर कांतिलाल भूरिया, प्रकाश राका, विक्रांत भूरिया के साथ बैठे हुए थे और वहां घोषणा की गई कि खुद आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष रालू सिंह अपनी इस टीम के साथ और कार्यकर्ताओं के साथ आम आदमी पार्टी से तुरंत इस्तीफा दे रहे हैं। इस्तीफा भी उनका बताया गया, आप स्क्रीन पर देख लीजिए। ये वो इस्तीफा है जो इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया को दिया गया और साथ में ऐलान किया गया कि आम आदमी पार्टी के जिलाध्यक्ष तुरंत प्रभाव से कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं और कांग्रेस में वो शामिल कर लिए गए और तत्काल ही उनको पत्र भी दे दिया गया, वो कांग्रेस के जिला महामंत्री बना दिए गए हैं। ये तेजी से हुआ घटनाक्रम था जो हुआ। अब इसके पीछे की वजह क्या थी वो सुनिए, बता रहे हैं कि वो क्यों कांग्रेस में ज्वाइन हुए हैं रालू सिंह। रालू सिंह का बयान सुनिए।
हमने वैसे हम पाँच साल से रहे थे, पर हमारी पार्टी में ऐसी आदिवासी के हित में कोई विचारधारा, कोई योजनाएँ नहीं है, इसीलिए हमने आम आदमी पार्टी छोड़ी। कांग्रेस से हमारे को उम्मीद है कि कांग्रेस की सरकार बनेगी और हम डॉक्टर विक्रांत भूरिया जी की की ओर से हम आए हैं और उनकी हम सहायता करेंगे और सहयोग करेंगे।
आपका नाम और आम आदमी पार्टी में क्या फर्क है?
आम आदमी पार्टी जिलाध्यक्ष रालू सिंह मेड़ा झाबुआ।
चुनावी साल में जो भी जितने भी लोग आपके साथ आते हैं उनका अक्सर सियासत में स्वागत किया जाता है, क्योंकि आपका कुनबा बड़ा होता है, कुनबा मजबूत होता है।
कांग्रेस ने भी इनका स्वागत किया। कांग्रेसी काफ़ी खुश थे। उनके तमाम आम आदमी पार्टी के गले में उन्होंने दुपट्टे डाले कांग्रेस के और विक्ट्री साइन बताकर नारेबाजी भी की और कांग्रेस के उम्मीदवार विक्रांत भूरिया ने खुशी जताते हुए कहा कि इससे उनकी पार्टी मजबूत होगी। सुनिए क्या कहा।
देखिए, ज़बरदस्त मजबूती आएगी कांग्रेस में, क्योंकि हमारी वो पार्टी है जो भाईचारे की विचारधारा को, युवाओं की आवाज़ और सोच को, महिला सशक्तिकरण को, आम आदमी की आवाज़ को बुलंद करती है। और जितना सहयोग, क्योंकि बूंद बूंद से घड़ा भरता है, हम उन सबका स्वागत करते हैं पार्टी में जो बीजेपी की बांटने की राजनीति और शोषण की राजनीति का विरोध करते हैं। और जितने लोग हमारे साथ जुड़ेंगे, हमारी ताकत हर दिन बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि हर दिन अच्छे पढ़े लिखे युवा हमारे साथ आ रहे हैं। और मैं उनको सबको विश्वास दिलाता हूं कि जिस जैसे ही कांग्रेस की सरकार बनेगी, क्योंकि इस बार 150 सीटों के साथ कांग्रेस की सरकार बन रही है और कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बन रहे हैं, हम लोग जो हमने वादे करे हैं, जो घोषणा पत्र में, जो वचन पत्र में वादे करे हैं, युवाओं की रोजगार को लेकर, महिला सशक्तिकरण को लेकर, किसान के अधिकार को लेकर, कर्जा माफी को लेकर, सस्ती बिजली को लेकर, इन सब मुद्दों को पूरा करने का हम काम करेंगे। और झाबुआ का नाम जो विकासशील पूरे प्रदेश में नामों में गिला गिना जाए, उसके लिए जबरदस्त प्रयास करेंगे ताकि झाबुआ का नाम सिर्फ मध्य प्रदेश में नहीं पूरे देश में गूंजे।
तो आपने सुना कि आज दिन भर आम आदमी पार्टी में क्या उठापटक चलती रही। आपको बता दें कि इंडी गठबंधन बना है, इंडिया गठबंधन बना है, जिसे इसको लेकर तमाम 28 पार्टियां एक हैं और बीजेपी को हराने के लिए गठबंधन बनाया गया है। लेकिन राज्यों में ये गठबंधन एक दूसरे के खिलाफ जा रहा है। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच में तल्खी अभी थमी नहीं थी और आज आम आदमी पार्टी की के जिलाध्यक्ष और कई पदाधिकारी कांग्रेस में शामिल हो गए, कई लोग भाजपा में शामिल हो रहे हैं। तो ये जो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में जो जंग शुरू हो गई है, ये इंडिया इंडिया गठबंधन को लेकर भी सवाल तो खड़े करती है। फिलहाल चूंकि चुनाव राज्यों का है इसलिए इस पर ज़्यादा बात नहीं होगी, लेकिन इस उठापटक आवाजाही पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।